प्रिया यह तो क्या खा रही है अचार अचार वाओ यह तो मेरा फेवरेट है अरे वा बच्छो तुम लोग क्या खा रहे हूं मैं अचार अचार वाओ यह तो मेरा भी फेवरेट है क्या तुम्हारे मूँ में पानी आया येस मैं तुम्हारे येस मैं मेरे मूँ में में बहु बच्चो यह जो मुँ में पानी आता है इसे हम लार कहते हैं बच्चो यह लार हमारे मुँ में लार ग्रंतिया होती है वहां से आती है और पता है जब भी हम कोई चीज खाते हैं तो यह हमारे खाने को गिला करती है उसे लसलसा बनाती है ताकि हम खाने को आसानी से निगल सके और साथी साथ ये लार हमारे भोजन को पचाने में हेल्प भी करती है मैं वो कैसे ही? क्या हम इसे करके देख सकते हैं? बिल्कुल करके देख सकते हैं चलिए करते हैं चलिए बच्चों हम करके देखते हैं कि हमारे मूँ में जो लार आती है इसकी क्रिया हमारे भोजन के साथ कैसे होती है ठीक है इसके लिए मैंने आटे का घोल यहाँ पर बना के रखा है इसे कैसे बनाना है एक चमच आटा और आधा बिकर पानी इस प्रकार से इसको तयार करना है अच्छा बच्चों बताओ कि इस आटे में कौन सा पोशकतत पाया जाता है स्टार्च वेरी गोड तो इन सब में स्टार्च पाया जाता है अब हम क्रिया कलब शुरू करते हैं इस आटे के घोल को हम दो टेस्टूब में लेंगे एक तुम पकड़ो प्राची और एक तुम हम लगभग 20 से 25 बूंदे आटे की घोल की दोनों टेस्टूब में डालेंगे ये लगभग इतना हम इसमें डालेंगे अब प्राची तुम्हें क्या करना है तुम्हें इसमें अपनी लार मिलानी है और तुम इसमें अपनी लार नहीं मिलाओगे ठीक है चलो लार मिलाओ लगबग जितना आटे का घोल है उतनी लार इसमें हमने मिला दी है अब बच्चो अब आप देख सकते हैं कि इसमें प्राची ने लार मिलाई और इसमें लार नहीं मिली है अब इन दोनों टेस्टीप को हम लगबग दो घंटे के लिए रख देंगे ताकि हम देखेंगे कि इस लार की क्रिया इस आटे के साथ किस प्रकार से हुई तो इसे हम दो घंटे के लिए रख देते हैं चलिए बच्चों, दो घंडे का समय हो चुका है, अब हम इसमें स्टार्ज का परिक्षन करेंगे इसके लिए हमें आयोडीन विलेन चाहिए अब इन दोनों परखनिलियों में हम आयोडीन की कुछ बूंदे डालेंगे और देखेंगे कि इनके रंग में कोई परिवर्तन होता है या नहीं जब भी हम किसी भोज़ पदात में आयोडीन का घोल डालते हैं और अगर उसका रंग नीला काला हो जाए, इसका मतलब उसमें स्टार्ज उपस्तित है और अगर उसका रंग नीला काला नहीं होता है इसका मतलब उसमें स्टार्च उपस्ति नहीं है चलिए करके देखते हैं ये प्राची तुम्हारी पर रखना लिए जिसमें तुमने लार मिलाई थी इसमें हम आयर्डिंग के कुछ बूंदे डालते हैं थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं इसे पकड़ो अब इस परखनली में भी हम आयर्डिंग के कुछ बूंदे डालते हैं और देखते हैं कि इसके रंग में कोई परिवर्तन हुआ या नहीं अब हम दोनों परखनली को सामने रखेंगे अब देखो एक का रंग नीला काला दिख रहा है और एक परखनली का रंग नीला काला नहीं दिख रहा है जिसका रंग नीला काला दिख रहा है ये क्या दर्शर है कि इसमें स्टार्च अभी भी उपस्तित है और इसका रंग नीला कला नहीं दिख रहा है, मतलब इसमें उपस्तित स्टार्ज नहीं है, इसमें स्टार्ज उपस्तित नहीं है, ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि इसमें हमने लार मिलाई थी, और लार में उपस्तित एंजाइम्स की क्रिया स्टार्ज के साथ हुई, और उसने केटिल पदात को सरल पदात में बदल दिया तो देखा बच्चों किस प्रकार से हमारी लार में पाए जाने वाले एंजाइम्स हमारे बोजन को पचाने में हेल्प करते हैं